राम राम दोस्तों, आज का क्वेश्चन है four root under fourteen plus cube root under six plus square root under four. हम लोगों को इसे सिंप्लीफाई करना है, तो चलिए सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। ये जो टर्म हमें दिया हुआ है इसको हम लोग कुछ लिख सकते हैं four root under fourteen plus cube root under six plus इस square root under four की जगह हम लोग लिख सकते हैं रूट अंडर टू का होल स्क्वायर। टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर आ जाएगा। ये स्क्वायर से ये square root हम लोग काट सकते हैं, तो हमारे पास बचेगा four root under fourteen plus cube root under six plus two. Further इस वाले टर्म को हम लोग लिख सकते हैं four root under fourteen plus cube root under six plus two eight. अब हम लोग क्यूब रूट अंडर एट की जगह लिखेंगे क्यूब रूट अंडर टू का होल क्यूब। टू का होल क्यूब करेंगे तो एट आ जाएगा। तो इस वाले टर्म को हम लोग फर्दर लिख सकते हैं four root under fourteen plus three root under two का होल क्यूब। तो ये क्यूब से ये क्यूब रूट कट जाएगा, तो हमारे पास बचेगा four root under fourteen plus two. इस टर्म को हम लोग लिख सकते हैं four root under fourteen plus two sixteen. अब इस सिक्सटीन की जगह हम लोग लिख सकते हैं टू का होल पावर फोर। अगर टू का पावर फोर करेंगे तो सिक्सटीन आएगा और ये पूरा रहेगा हमारे पास फोर रूट अंडर के। तो ये फोर से ये फोर रूट ऑफ कट जाएगा, तो हमारे पास बचेगा टू और यही इस क्वेश्चन का आंसर होगा।